नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रही हैं NEXT9NEWS। सपा संरक्षक mulayam singh yadav जी के गुजर जाने के बाद मैनपुरी लोकसभा सीट खाली पड़ी हुई है। इस सीट पर उपचुनाव होने को जा रहे हैं। 5 दिसंबर के दिन इस सीट पर मतदान होंगे और 8 दिसंबर के दिन नतीजे सामने आएंगे। ऐसे में देखा जाए तो यहाँ पर सियासत काफी तेज हो चुकी है। भारतीय जनता पार्टी दावा कर रही है कि मैनपुरी, रामपुर और खतौली सीट पर इस बार कमल ही खिलेगा और दूसरी ही तरफ समाजवादी पार्टी भी यहां पर एड़ी चोटी का बल लगा रही है। अपने पिता की विरासत को बचाने के लिए सपा प्रमुख akhilesh yadav कई दांव पेच खेलते हुए नजर आ रहे हैं। जहां एक तरफ उन्होंने अपनी पत्नी dimple yadav को प्रत्याशी के तौर पर आगे किया, वहीं भारतीय जनता पार्टी की तरफ से रघुराज सिंह शाक्य को आगे कर दिया गया है। और इसी वजह से मैनपुरी सीट पर जीत हासिल करने के लिए, अपने पिता की विरासत को बचाने के लिए mulayam singh yadav 1996 से लेकर अब तक इस सीट पर जीत हासिल करते हुए नजर आए। और ऐसे में अब बीजेपी ने यहां पर बड़ा दावा कर दिया है और इस पर जीत हासिल करने के लिए नाराज चाचा shivpal singh yadav को भी अखिलेश मना चुके हैं। परिवार में एकजुटता देखने को मिल रही है और यादव कुनबे पर लगातार विपक्ष निशाना साधते हुए भी दिखाई दे रहा है। लेकिन इसी बीच यहां पर akhilesh yadav ने अहम जिम्मेदारियां सौंप दी हैं कहीं ना कहीं shivpal yadav के बेटे aditya yadav को। aditya yadav जो अपनी पार्टी प्रसपा को मजबूत बनाने के लिए डंके की चोट पर कई बड़े बयान देते चले आ रहे हैं और प्रसपा नगर निकाय चुनाव में सपा और बीजेपी के खिलाफ उतरने वाली है, लेकिन अपनी भाभी डिंपल को जीत दिलाने के लिए आदित्य आगे आ चुके हैं। हाल ही में आदित्य ने बेहद बड़ा बयान दिया जब उनसे पूछा गया कि विपक्ष ये तमाम बातें कह रहा है, उन्होंने कहा कि वो उनका व्यू है, लोकतंत्र में सभी अपनी बात रखने के लिए स्वतंत्र हैं, हम अपनी बात रख रहे हैं और वह भी अपनी बात रख रहे हैं। तो ऐसे में देखा जाए तो पूर्व में हम सभी ने देखा, मैं सभी से यही गुजारिश करूंगा कि अगर आप मैनपुरी सीट के लिए यहां पर जगह-जगह जाकर इन क्षेत्रों का दौरा करें तो यहां पर dimple yadav को ही समर्थन मिलेगा, चाहे वह कोई भी जाति का क्यों ना हो। इतना ही नहीं, उन्होंने ये भी कहा कि वोट किसे मिलेंगे, नतीजे सामने आ जाएंगे और तब तब पता चल जाएगा कि आखिरकार जीत किसकी होगी। प्रदेश अध्यक्ष, बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी जिस तरीके से दावा करते हुए नजर आए हैं, उनके बयान पर उन्होंने बात रखी। उन्होंने यहां पर रघुराज सिंह शाक्य को लेकर भी अपनी बात रखी थी। आपको बता दें कि ये सारी बातें कहने की हैं, किसी और ने नहीं, उन्होंने ही कही थी। अब जनता को सोच लेना चाहिए कि जो नेता चुनाव में यहाँ पर जो उतरे हुए हैं उन्हें वोट दिया जाए तो लोकसभा की स्थिति क्या होगी और उसका अंदाजा साफ तौर पर लगाया जा सकता है। aditya yadav का नाम प्रस्तावक के तौर पर आगे रखा था akhilesh yadav ने। जब dimple yadav नामांकन पत्र दाखिल करने मैनपुरी के कलेक्ट्रेट पहुंची थी, उस वक्त aditya yadav को आगे रखा गया और साथ ही साथ aditya yadav अब मैनपुरी सीट पर जीत दिलाने के लिए यहां पर एक स्टार प्रचारक के तौर पर आगे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। तो इस तरह से aditya yadav अपनी भाभी डिंपल को जीत दिलाने के लिए बड़े-बड़े तमाम दावे करते हुए देखे जा रहे हैं। देखना दिलचस्प होगा कि आखिरकार 8 दिसंबर को जब नतीजे सामने आएंगे तो यहाँ पर जीत किसकी होगी। लेकिन आपकी क्या कुछ राय प्रतिक्रिया है ये आप बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। फिलहाल के लिए हम चलते हैं, बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।